मिला, शायद आपने देख लिया होगा कि पटना हाईकोर्ट का जो निर्णय रहा, बिहार के जो उच्च न्यायालय का निर्णय रहा, कहीं ना कहीं बीएड के प्रतिकूल रहा। अगर हम बात करें तो बीएड डिग्रीधारी जो बाईस हज़ार प्राथमिक शिक्षकों को हाई कोर्ट से राहत नहीं, माने ऐसे बीएड अभ्यर्थी जो एक सहायक अध्यापक शिक्षक बन चुके थे, उनके ऊपर ये गाज गिरी है। कहीं ना कहीं उनके मन में एक निराशा की भावना होगी। फिलहाल इस प्रतिक्रिया में आपके क्या सुझाव हैं, क्योंकि इसमें अलग-अलग तर्क है, btc वालों के अपने तर्क हैं, b.ed वालों के अपने तर्क हैं, तो यहाँ पर आपके क्या सुझाव हैं और आप क्या कहना चाहते हैं? फिलहाल इस पर अगर पूरी नज़र डालें तो क्या भविष्य में जो अन्य भर्तियों में जिनका चयन हुआ, जैसे उनहत्तर या शिक्षक भर्ती अगर उत्तर प्रदेश में उसमें भी b.ed अभ्यर्थी शामिल थे, क्या उनके ऊपर भी क्या इसका असर पड़ जाएगा? ये पूरा मामला क्या है, इसे विधिवत रूप से जानते हैं क्या होगा। पहले अगर हम देखें तो सुप्रीम कोर्ट के आदेश का हवाला दिया, अब नौकरियों पर संकट, माने नौकरी पर भी संकट आ गया है। ऐसी नौकरी जो ज्वाइन कर चुके थे वो एनसीटी की 28 जून 2018 की अधिसूचना को गैर कानूनी ठहरा, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने आपने देखा कि जो अट्ठारह सॉरी अट्ठाईस जून 2018 की जो अधिसूचना थी, जो गाइडलाइन थी, उसे उन्होंने गैर कानूनी ठहरा दिया सुप्रीम कोर्ट ने। उसी आधार का हवाला देते हुए पटना हाई कोर्ट ने b.ed अभ्यर्थियों को प्राथमिक में राहत नहीं दिया। अब नए सिरे से भरना होगा पद। मैंने हाई कोर्ट ने कहा कि शिक्षक नियुक्ति के छठे चरण, मैंने छठे जो चरण, इसके पहले जो चरण हो चुका है, जब बीपीएससी नहीं कराती थी, मैंने बीपीएससी के पहले जब शिक्षक भर्ती परीक्षा हुई थी, चरण में पहली से पांचवीं के लिए b.ed डिग्रीधारी की नियुक्ति हुई थी, उसे अब नए सिरे से भरना होगा। राज्य सरकार को एनसीटीई की ओर से 2010 में जारी मूल अधिसूचना के अनुसार योग्य उम्मीदवारों से ही नियुक्ति करनी होगी, माने जो योग्य उम्मीदवार थे उन्हीं में से नियुक्ति करनी होगी। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर एक बड़ा संकट सामने आया है। फिलहाल इसमें आपकी क्या रहेगी, सबके अलग-अलग अपने अपने राय है। अब ये पूरा मामला क्या है, इस पर भी हम लोग प्रकाश डालते हैं कि राज्य सरकार अधीन प्राथमिक स्कूलों में b.ed डिग्री की नियुक्ति करीब बाईस हजार शिक्षकों की नौकरी पर संकट के बादल मंडराने लगे हैं। पटना हाईकोर्ट ने पहली से पांचवीं कक्षा तक शिक्षकों की कोई राहत नहीं दी है। कोर्ट ने कहा कि संविधान के अनुच्छेद एक सौ इकतालीस के तहत हाईकोर्ट सुप्रीम कोर्ट के फैसले को मानना है। ऐसे में b.ed डिग्रीधारी प्राथमिक विद्यालयों में शिक्षकों के पद पर नियुक्ति होने के पात्र नहीं है। मुख्य न्यायाधीश न्यायमूर्ति के विनोद चंद्रन और न्यायमूर्ति राजीव राय की खंडपीठ ने एक साथ तीन अलग-अलग मामलों की सुनवाई के बाद बुधवार को फैसला सुनाया। कोर्ट ने एनसीटीई राष्ट्रीय शिक्षक शिक्षा परिषद की ओर से 28 जून 2018 की जारी अधिसूचना को गलत करार दिया। उसमें प्राथमिक विद्यालयों में पहली से पांचवीं तक के बच्चों को पढ़ाने के लिए b.ed डिग्रीधारियों को उपयुक्त माना गया था। एनसीटीई की उस अधिसूचना की वैधता को हाईकोर्ट में चुनौती दी गई थी। हाईकोर्ट ने कहा कि प्राथमिक विद्यालयों में पहली से पांचवीं माने एक से लेकर पाँच तक में डीएलएड डिग्रीधारी शिक्षक पद पर नियुक्ति हो सकते हैं। इसके बाद एनसीटीई की अधिसूचना को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी गई। सुप्रीम कोर्ट ने भी उसे रद्द कर दिया। शीर्ष अदालत ने आदेश में स्पष्ट किया था कि प्राथमिक कक्षाओं में पढ़ाने के लिए डीएलएड जो अभ्यर्थी हैं, जिन्होंने डीएलएड किया है, वही शिक्षक नियुक्ति के पात्र होंगे। मतलब एकदम साफ है कि जो डिप्लोमा दो वर्ष चाहे btc है चाहे डीएलएड है, जिन्होंने ये किया है वही आने वाली शिक्षक भर्ती में फॉर्म भरकर आवेदन करके शिक्षक बन पाएंगे, लेकिन जो प्राथमिक शिक्षक बनना चाहते हैं बीएड के लिए संकट है। तो इसमें उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्तियों में अभी तक क्या राय है, इस पर आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा। उत्तर प्रदेश उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती हुई थी जिसमें बीएड का भर्ती का चयन हुआ था, इसमें आपके क्या राय है, इसमें कहाँ तक, क्योंकि ये अभी मामला कहीं ना कहीं न्यायालय में विचाराधीन और न्यायालय में चल रहा है। फिलहाल जब तक कोई फैसला नहीं आता तब तक किसी भी अफवाहों पर ध्यान नहीं देना है, सब सुरक्षित हैं, अपनी नौकरी कर रहे हैं। लेकिन कहीं ना कहीं बिहार के उन अभ्यर्थियों के लिए आ, संकट खड़ा हो गया है जो नियुक्ति कर लेकर नौकरी कर रहे थे और बीएड के अभ्यर्थी थे। फिलहाल भविष्य में क्या होना है ये भविष्य के गर्त में है, सबके अपने अपने हिसाब से अपने अपने राय होते हैं। आपके क्या है इस कमेंट सेक्शन में जरूर जवाब दीजिएगा, क्योंकि ये माना जा रहा है एक से लेकर पाँच तक ये btc D el ed के पद थे और इन पे दावेदारी थी। छः से लेकर बारह तक के पदों के लिए बीएड के अभ्यर्थी और एक से लेकर आठ तक के लिए कहीं ना कहीं btc के अभ्यर्थी, d.el.ed के अभ्यर्थी सम्मिलित होना था, जिसमें एक से लेकर पाँच तक के लिए जो पूरा प्रशिक्षण होता है वो एलिमेंट्री कोर्स पर होता है। और ये I T दो हज़ार नौ का हवाला देते हुए माननीय सुप्रीम कोर्ट ने एनसीटी की जो गाइडलाइन थी अठारह जून 2018 की, अट्ठाईस जून 2018 की गाइडलाइन को उन्होंने रद्द किया। फिलहाल अब आगे देखना क्या होता है, क्योंकि अभी हाई कोर्ट का मामला है, हो सकता है डबल बेंच जाएंगे फिर सुप्रीम कोर्ट, अभी क्या होगा ये तो आगे चलकर भविष्य के गर्त में है। लेकिन फिलहाल अभी के लिए देखा जाए तो प्राथमिक से दो वर्ष पहले लगभग कहा जा सकता है दो साल पहले से नियुक्त बीएड अभ्यर्थी जो प्राथमिक में शिक्षक थे उन्हें बाहर का रास्ता माननीय हाई कोर्ट ने दिखा दिया है। फिलहाल अभी क्या होता है, अब आगे क्या होगा, न्यायिक प्रक्रिया क्या है, उस हिसाब से देखने वाले विषय है, लेकिन फिलहाल अभी के लिए है। आप सभी साथी जो लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, टेलीग्राम पर आप दुर्गेश सर सर्च करके E-Learning With Durgesh पर जरूर जुड़िएगा। यह वीडियो आप सभी के लिए काफ़ी अहम, काफ़ी महत्वपूर्ण होगा। टेलीग्राम पर सभी क्लासेज नोटिफिकेशन लिंक आपको एक ही जगह, एक ही प्लेटफॉर्म पर मिलती रहती है। मिलते हैं एक नए सेशन के नए वीडियो लेक्चर के साथ, तब तक के लिए आप सभी का जय हिंद, जय Bharat, bye bye, thank you.